नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल सिभा उनलाइन क्लासेज में दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं लेकर आया हूँ आपके लिए DRDO MTS 2020 में जो रिकूट्मेंट होने वाली है उसके कुछ महतुपन्ट कोस्चन्स तो दोस्तों बहुत ही आप इस वीडियो को एंड तक देखें और अगर आपने DRDO MTS यानि कि Defense Research and Development Organization इसकी full form होती है कि MTS MTS की full form होती है दोस्तों multitasking staff तो आपने अगर DRDO MTS 2020 में जो recruitment होने वाली है उसके लिए form अप्लाई किया है तब तो आपके लिए मेरी चैनल को सब्सक्राइब भी कर लेना चाह है क्योंकि ये वीडियो होने वाले ही आपके लिए बहुत ही important तो चलिए दोस्तों सुरू करते हैं आज की वीडियो first question है हमारा question number 1 अरजन पुरसकार से सम्मानित सुनीता चंद्रा का हाल ही में निधन हो गया बे किस खेल से जड़ी हुई थी option से आपके option A होकी, option B क्रिकेट, option C फुटवल and option D टेनिस तो दोस्तों हाल ही में अरजन पुरसकार से सम्मानित सुनीता चंद्रा का निधन हो गया बे किस खेल से जड़ी हुई थी तो दोस्तों question number 1 का correct answer है option A होकी, जी हाँ दोस्तों सुनीता चंद्रा जो थी वो होकी खेल से जड़ी हुई थी इनके लिए अरजन अवार्ट से भी सम्मानित किया गया था तो जान लेते हैं इनके बारे में कुछ entertainment दोस्तों यहाँ पर मद्धिप्रदेश का नाम आया है तो मद्धिप्रदेश के दोस्तों मुखमंतरी का नाम है कमलनाथ और राजदानी है मद्धिप्रदेश की बोपाल में मद्धिप्रदेश की सीमाएं पांच राज्यों की सीमाओं से मिलती हैं उत्तर में उत्तर प्रदेश से मिलती हैं पूरब में 36 गड़ से दक्षण में महराष्ट से पस्चिम में गुजराश से तथा उत्तर पस्चिम में र लाल जी टंडन तो मुख्यमंत्री के नाम हो गया कमलनाथ, राजदानी, भोपाल, टोटल बावन जिले हैं मदिप्रदेश में और यहां के राजपाल का नाम है लाल जी टंडन तो नेक्स्ट कोस्टिन के तरफ चलते हैं, नेक्स्ट कोस्टिन है मारा कोस्टिन नमबर टू, नागरिक्ता कानून के खिलाफ प्रस्ता पास करने बाला चोथा राज निमन में से कौन सा बना, ओफ्सन से आपके, ओफ्सन ए, पस्चिम मंगाल, ओफ्सन बी, तमिल नाइडू, ओफ्सन सी, बिहार, एंड ओफ्सन डी, केरल, तो दोस्तों कोस्टिन नमबर टू का आपका ओफ्सन ए, पस्चिम मंगाल, जी हाँ, दोस्तों, पस्चिम मंगाल ने भी नागरिक्ता कानून के खिलाफ प्रस्ता पास करने बाला चोथा राज बन गया है, मतलब पस्चिम मंगाल ने नागरिक्ता कानून के खिलाफ में जो है, प्रस्ता पारिद किया है, तो पूरब में बंगलादेश, दक्षिण में बंगाल की खाड़ी, तथा उलीचा, तथा पस्चिम में बिहार तथा जहारखंड इस्थित हैं। Next question कर लेते हैं दोस्तों, next question से पहले मैं आपको इसी के वारेम कुछ और डेटेल में बताना चाहूंगा दोस्तों तो यह प्रस्था पस्चिम मंगल के संसिधिय कार्यमंत्री पार्थ चेटर जी ने सदन में पेश किया था, इससे पहले केरल, पंजाब, राजस्थान में इस कानून के खिलाब प्रस्था लाया जाज चुका है। तो यह तीन स्टेट यह इंक्लूडिंग पस्चिम मंगल इन चारों स्टेट में यह प्रस्था लाया जा चुका है। पाकिस्तान से धार्मिक प्रतार्णा के कारण भारत जो लोग आ गए हैं उनके लिए वो चाहें किसी भी समदाय के सही, मुश्लिम हो वो, हिंदू हो, बौध हो, सिक हो, जैन, पार्शी, तथा इसाई, वो किसी के समदाय के लोग हैं, अगर वो भारत आये हैं तो उनके लि में डेबू पर पहले ओबर में हैट्रिक लेने वाले इतियास में पहले क्रिकेटर बन गए हैं, तो दोस्तों मद्य प्रदेश के एक बाय हांत के गेन बाज हैं, जिन्होंने अपने डेबू मैच के पहले ही ओबर में हैट्रिक लेने वाले ये इतियास में पहले क्रिकेटर बन गए हैं तो options हैं आपके option A समीर रिजबी, अंकित राजबूद आरेन, जुवल और रभी आदब तो question number 3 का correct answer है option D, रभी आदब जी हैं दोस्तो रभी आदब ने अपने पहले ही debut match में पहले ही over में हैट्रिक लेकर ये cricket के इतियास में पहले खिलाड़ी बन गहा है जोनोंने अपने पहले ही match के पहले ही over में और हैट्रिक ली हो तो दोस्तो रभी आदब के बारे में कुछ detail में जान लेते हैं रभी आदब ने उत्तर प्रदेश के आरेन जुवल अंकित राजबूद और समीर रिजबी के बिकेट लेकर ये उपादी हांसल की है तो रभी आदब ने दोस्तो उत्तर प्रदेश के आरेन जुवल अंकित राजबूद और समीर रिजबी के बिकेट लेकर ये उपादी उपलब्दी हांसल की है परदापल मैच में यानि कि डेबियू मैच में भारत में दो गिन बाजों जवागल स्रिनाथ करनाटक से थे और जोगंदर राव ने हैट्रिक ली है लेकिन बेबी पहले ही उबर में ऐसा कमाला नहीं कर सके थे बी-सी-सी-सी-सी-सी के दोस्ते हैं आपर बात हुई है तो बी-सी-सी-सी-सी-सी के अध्यक्ष हैं सौरब गांगुली बी-सी-सी-सी-सी-सी-सी-सी-सी-सी-सी-सी-सी-सी-सी-सी-सी-सी-सी-सी-सी-सी-सी-सी-सी-सी-सी-सी-सी-सी-सी-सी-सी-सी-सी-सी-सी-सी-सी-सी-सी-स नेक्स्ट कोस्टेन ले लेते हैं दोस्तों नेक्स्ट कोस्टेन है हमारा कोस्टेन नमबर 4 हाल ही में बैग्यानिकों ने किस देश के तीनेजर बरस पुराने प्राचीन मानब की आवाज को दोबारा सुनने में कामियाभी पाई है आपसेंस हैं आपके दोस्तों यहां पर मिस्र की बात हुई तो मिस्र के बारे में थोड़ी सी हम और जानकारे ले लेते हैं अडिशनल नौलेच यहां पर दोस्तों मिस्र की राजधानी का नाम है काहिरा यहां दोस्तों यह सबसे बड़ा सहर है मतलब मिस्र की राजधानी है काहिरा काहिरा मिस्र क किनारे बसा हुआ है और अफ्रीका महादिव का सबसे बड़ा नगर है तो दोस्तों पांच नमर कोस्टन है मारा कोस्टन नमर फाइब है गरतंतर दिबस 2020 की परेड में किस राज़की जहांगे को प्रिथम पुरुसकार मिला है आपके आपके आपसन ए असम आपसन बी बिहार आपसन C पंजाब एंड आपसन D गुजराज तो दोस्तों कोस्टन नमर फाइब का करेक्ट आंसर है आपका आपसन A आसम जी हैं दोस्तों गरतंतर दिबस 2020 की जो 26 जिनवरी को राज़पर दिल्ली में जो परेड हुई थी उसमें सभी राज़्यों की जहां की आई हुई थ मतला हमारे रक्ष्यमंत्री कौन दोस्तों राजनाच सिंग तो रक्ष्यमंत्री राजनाच सिंग ने विशे सिल्प कौसल और संस्कृति विशे पर आधारित असम की जहां की को सर्वस्रेश्ट जहां की का पृस्कार दिया ओलीशा और उत्तर प्रदेश की जहां की जहां क प्रिदेश पूरब में नागलेंड तथा मड़पूर और दच्छन में मिजोरम तथा मेगाला अब पस्चिम में बंगलादेश एस्तित है असम की राजदानी है दोस्तों देशपूर सबसे बड़ा सहर है असम का गुहाटी असम का गठन हुआ तो दोस्तों 26 जनवरी 1960 के लि तक इस वीडियो को लाइक नहीं किया है तो वीडियो को लाइक करते हैं और हमारे चैनल पर अगर नहीं है चैनल को सब्सक्राइब अभी तक नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और वेल आइकन को प्रेस जरूर कर लें जिससे आने वाली वीडियो की नोटिफ या हमारे यूटुब चैनल या हमारे टेलिग्राम चैनल सिभा ओनलाइन क्लासे से भी इसको डाउनलोड कर सकते हैं तो येक्स्ट कैसन नमरे सिक्स सिख खालिक बिन खलीफा बिन अब्दिल अल्धाली को किसुदैस का निया प्रधानमांत्रि नियुक्तत किया गया है uction से आपके option A.A. Iran, option B. Iraq, option C. Saudi Europe and option D. Qatar तो दोस्तो question number 6 का correct answer है option D. Qatar तो दोस्तो चतर के प्रधान मन्तार नाम है sec syrup Khalid bin Khalifa और Qatar की राजधानी है दोस्तो दोहा में next question की तब चलते हैं दोस्तो question सुरू करने से पहले मैं आपको बता देना चाहता हूं कि ये DRD MTS 2020 में जो भरती होने वाली है उसके लिए ये खास करके वीडियो बनाएगा ये बहुत ही important वीडियो है दोस्तों तो question number 7 है हमारा हाल ही में किस राज ने राज बिधान परसा समाप्त करने का प्रस्ताप सर्वसमति से पारित कर दिया है options हैं आपके option A आंधरप्रदेश, तमिल नाइडू, करनाटक या फिर बिहार तो question number 7 का correct answer है option A आंधरप्रदेश जी हैं दोस्तों आंधरप्रदेश सरकार ने सर्वसमति से राज बिधान परसाथ समाप्त करने का आदेश पारित कर दिया है तो next question के तरफ चलते हैं, next question है हमारा question number 8 किस बिश्वत्याले ने हाल हिमें आयो जित बर्स दिक्षान समारों में नोबल पुरुसकार बजेता अबजीत बिदा अबजीत बनायक बनरजी को दिलिट की मानव उपादी उपादी पृधान की है ओप्सें से हैं, option A , option B , option C , इरली विश्वत्ये ओप्सेन नम्र एक का रहें आफशन सी कलकते बिसे दिअलें जीहां दोस्ति हाँ भी हाल हीमें अब जीत वनायक के लिए अब जीत बनायक बनरजी को डीलिट की उपादी शessäव मानित किया गया है क्योंकि इन्हें हाल इम support नोबल पुरुषकार से समानित किया गया थै तो नेक्स्ट कोश्चन है हमारा कोश्चन नम्बर 9 तीसरे बैस्विक आलू सम्मिलन का आयोजन हाल ही में किस राज में किया जा रहा है तीसरे बैस्विक आलू सम्मिलन का आयोजन हाल ही में किस राज में किया जा रहा है लेते हैं next question है हमारा question number 10 बरिष्ट राजनाइक तरंजित सिंग संदु को किस देश में भारत का राजदूत नियुक्त किया गया है option से आपके option A अमेरिका, option B रूज, option C नेपाल and option D है दोस्तो आपका चीन तो बरिष्ट राजनाइक तरंजित सिंग संदु को किस देश का राजदूत नियुक्त किया गया है question number 10 का correct answer है option A अमेरिका, जिया है दोस्तो इनकली अमेरिका का राजदूत नियुक्त किया गया है तो ये थे हमारे आज के 10 questions वीडियो कैसी लगी आपको वीडियो कमेंट करके जरूब बताईएगा और अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करके कमेंट जरूब करें और वीडियो को ज्यादा ज्यादा सेयर करें तो दोस्तो अगर आपने हमारी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और वैल आइकन को प्रेस कर लें जिससे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंचते हैं सबसे पहले तो चलिए दोस्तो थेंक्यू फर वाचिंग कल फिर मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ में तब तक के लिए नमस्कार जैहिन जैवारत